chirag paswan का बड़ा बयान सामने आया है। लगातार चर्चा है कि chirag paswan की पार्टी के तीन सांसद टूट जाएंगे और बीजेपी में शामिल हो जाएंगे। आरजेडी इसकी पुरजोर तरीके से चर्चा कर रही है, लेकिन इस बीच तमाम सांसदों ने, जिनके बारे में कहा जा रहा है, लोग जो chirag paswan के सांसद हैं, उन्होंने सफाई दे दी है और कहा है कि पार्टी पूरी तरह से एकजुट है, ये सब कोरी अफवाह है। chirag paswan भी सफाई दे रहे हैं, लेकिन इस बीच एक बड़ा बयान आया है जिसमें चाचा pashupati paras पर बड़ा हमला बोला गया है। नमस्कार, darsh news में आपका स्वागत है। मैं हूं अनुराग। मुझे अपनों ने लूटा, गैरों में कहाँ दम था, मेरी कश्ती वहां डूबी जहां पानी कम था। ये तो आपने शायरी सुनी होगी, इसकी चर्चा होती रही है कि मुझे अपनों ने लूटा, गैरों में कहाँ दम था, मेरी कश्ती वहीं डूबी जहां पानी कम था। chirag paswan को अपनों ने धोखा दिया था, आपको याद होगा। chirag paswan के चाचा pashupati kumar paras अलग हो गए थे और सांसदों को भी साथ लेकर चले गए थे। वैसे में chirag paswan अलग थलग पड़ गए थे और इसका मलाल उन्हें हमेशा रहा है। chirag paswan बार बार चर्चा करते रहे हैं कि चाचा ने ही उन्हें धोखा दिया। ये बातें निकल निकल कर सामने आती रही हैं और इस वक्त पर जब उनकी पार्टी पर कहीं ना कहीं पार्टी में टूटने का जो है चर्चा तेज है और जिस तरह से सियासत तेज है इस मसले पर, जहां chirag paswan के चाचा pashupati kumar paras ने पिछले दिनों अमित शाह से मुलाकात की तो सियासी चर्चा और भी तेज हो गई। उसके बाद chirag paswan ने भी अमित शाह से मुलाकात की और इन, इन पूरे सियासी चर्चा पर विराम देने की कोशिश की गई। लेकिन इस बीच बड़ा बयान आया है, चाचा पर बड़ा हमला बोला गया है chirag paswan की तरफ से। जी हाँ, एक बड़ा बयान आया है। लोक जनशक्ति पार्टी की जो ऑफिशियल एक्स हैंडल है उस पर ये बयान लिखा गया है chirag paswan की तरफ से और उनकी तरफ से जो लिखा गया है, जो पहले मैं आपको दिखा देता हूं कि क्या कुछ कहा गया है। धोखा मुझे अपनों ने ही दिया, मेरे अपने अगर मेरे साथ होते तो दुनिया की कोई ताकत मेरे परिवार या मेरी पार्टी को तोड़ नहीं सकती थी। मैं किसी दूसरे या बाहर वाले से क्या शिकायत करूं जब मेरे अपने खून ने ही मुझे पीठ में खंजर घोंप दिया। जिनको मैंने पिता माना उन्होंने ही मुझे मझधार में छोड़ दिया, तो दूसरों के से क्या शिकायत करता। इस दौरान मैंने सीखा, समझा कि शिकायतें करने से कुछ नहीं होता, अपने आप को मजबूत बनाना होगा। मैंने अब अगली लड़ाई को जीतने के लिए अपने को मजबूत बनाया और महज तीन साल में पार्टी को वहां पर लेकर आया हूं जहां पापा छोड़कर गए थे। तो chirag paswan का ये बयान आया है और chirag paswan ने एक निजी न्यूज़ चैनल को से बात बातों में ये बातें कही हैं, ये बयान दिया है और ये लोक जनशक्ति पार्टी के ऑफिशियल एक्स अकाउंट पर पोस्ट किया गया है। तो chirag paswan का ये बड़ा बयान सामने आया है और chirag paswan जिस तरह से चाचा pashupati kumar paras को लेकर आक्रामक रहे हैं, इस घटनाक्रम के बाद से जो पिछली बार चाचा ने पार्टी तोड़ ली थी, उसके बाद चाचा और भतीजे के बीच की दूरियां लगातार बढ़ती चली गई थी और उसके बाद लाख कोशिशें की गई, बीजेपी की तरफ से भी प्रयास किया गया, एनडीए के घटक दलों की तरफ से भी प्रयास किया गया कि चाचा भतीजा एक हो जाए, पार्टी एक हो जाए, लेकिन न चाचा माने और न ही भतीजा यानी chirag paswan भी नहीं माने और chirag paswan ने अपनी अलग राह पकड़ी। लोकसभा चुनाव में चलें, लोकसभा चुनाव की बात करें, लोकसभा चुनाव में चाचा को पैदल कर दिया गया, यानी चाचा को बिहार में एक भी सीट नहीं मिली। पांच सीट chirag paswan को दी गई और chirag paswan ने पांचों सीटों पर कमाल कर दिया, पांचों सीट जीत ली। chirag paswan खुद हाजीपुर से लड़े और उसके अलावे जमुई से अरुण भारती जो उनके जीजाजी हैं उन्हें लड़ाया और खगड़िया से राजेश वर्मा, समस्तीपुर से शांभवी चौधरी और वैशाली से वीणा देवी। इन पांच सीटों पर chirag paswan ने दांव लगाया और पांचों में जीतने में कामयाब रहे। पार्टी को बड़ी सफलता मिली, हंड्रेड परसेंट स्ट्राइक रेट के साथ chirag paswan जीत गए। वैसे में chirag paswan और भी खास हो गए पीएम नरेंद्र मोदी के लिए और जिस तरह से पीएम नरेंद्र मोदी के लिए chirag paswan खास हो गए, chirag paswan की हैसियत काफ़ी बढ़ गई, chirag paswan केंद्र में मंत्री बन गए और chirag paswan की जो सियासत चमक गई। अगर यूँ कहें कि chirag paswan के साथ जो धोखा हुआ था उसके बाद chirag paswan ने बड़ा कमबैक किया, वो इसमें जिक्र कर रहे हैं। लेकिन हालिया दिनों में जिस तरह से अचानक सियासत का रुख बदल गया, जी हाँ, आरजेडी नेताओं ने ये कहना शुरू कर दिया कि बीजेपी chirag paswan की पार्टी को तोड़ देगी। बीजेपी जो है, जो उनके तीन सांसदों पर उनकी नज़र है, चिराग और उनके जीजाजी साथ रहेंगे, लेकिन बाकी जो तीन सांसद हैं यानी राजेश वर्मा, शांभवी चौधरी और वीणा देवी, ये टूट जाएंगे और बीजेपी में शामिल हो जाएंगे। वैसे में चर्चा तेज हो गई और जिस तरह से पांच जो वजह आई कि जिस तरह से chirag paswan आक्रामक हो गए अचानक और बीजेपी के एजेंडे का ही विरोध करने लगे, इस पर तमाम तरह के सवाल खड़े करने लगे और ऐसी स्थिति में ही कहीं ना कहीं बीजेपी की तरफ से अगर कहा जाए पलटवार किया गया। चाचा को, चाचा से मुलाकात हुई अमित शाह की और उसके बाद ये तमाम प्रकरण जो है बदल गया और chirag paswan इन, इन वजहों से परेशान नजर आए, सफाई दे रहे हैं। चिराग ही सफाई नहीं दे रहे हैं, चिराग के जो सभी सांसद हैं वो भी सफाई दे रहे हैं और कह रहे हैं कि पार्टी एकजुट है। तो ऐसी स्थिति में वजह आखिर क्या हुई कि chirag paswan पर इस तरह का पलटवार किया गया। chirag paswan पर कहीं ना कहीं एक दाव खेला गया और जिस तरह से chirag paswan लगातार सरकार के नीतियों का विरोध कर रहे थे, सरकार के नीति नियम जो हैं उनका विरोध कर रहे थे और सरकार जो जो बिल लेकर आ रही थी उसका भी मुखर तौर पर उन्होंने विरोध किया। विरोध का सुर जो है काफ़ी तल्ख रहा chirag paswan का, यहाँ तक कि chirag paswan विपक्ष के साथ भी खड़े हो गए। chirag paswan के वो कारण आपको पहले बता देते हैं, जो पांच कारण, जिस पांच वजहों से chirag paswan कहीं ना कहीं अपनों से ही घिर गए, बीजेपी से ही घिर गए। हालांकि ये कहा जा रहा है, जिस तरह से विपक्ष कह रहा है कि ये बीजेपी की ही चाल है, बीजेपी ने ही उन्हें फांस लिया है, जिस तरह से chirag paswan लगातार बीजेपी के एजेंडे का विरोध कर रहे थे। तो कौन सी वो वजह है आपको बता देते हैं। chirag paswan ने कोटा के अंदर कोटा को लेकर सुप्रीम कोर्ट के फैसले का विरोध किया। उन्होंने केंद्र सरकार के फैसले से अपना निर्णय अलग रखा, यानी जो आरक्षण में कोटे के अंदर कोटे की बात सुप्रीम कोर्ट में कही गई थी उसका chirag paswan ने विरोध कर दिया था और केंद्र सरकार के फैसले से अपना निर्णय उन्होंने अलग रखा था। लेटरल एंट्री पर भी खासा विवाद हुआ। लेटरल एंट्री से हाल में 45 पदों पर नियुक्ति निकली थी, इस पर उन्होंने खुलकर बोला और उन्होंने केंद्र को घेरा। बाद में इस फैसले को रद्द करना पड़ा, सरकार को बैकफुट पर आना पड़ा, मोदी सरकार को, और इस पर खासी किरकिरी भी हुई। उसके अलावा केंद्र सरकार की ओर से जब लोकसभा में वक्फ संशोधन बिल पेश किया गया तो इसका विरोध किया। वक्फ बोर्ड बिल को जेपीसी में भेजने की मांग की। वक्फ बोर्ड बिल जो है जेपीसी में चला गया है और जेपीसी के जरिए अब इस पर मंथन हो रहा है। तो chirag paswan ने यहाँ भी विरोध किया। झारखंड में उन्होंने चुनाव लड़ने का ऐलान कर दिया। बीते 25 अगस्त को उन्होंने पार्टी की राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक की थी। उन्होंने यह भी कहा था कि बात नहीं बनी तो अकेले भी वहां चुनाव लड़ने के लिए तैयार हैं। तो झारखंड में भी जिस तरह से एंट्री मार दी chirag paswan ने, तो बीजेपी को शायद वो नागवार गुजरा। उसके अलावा जातीय जनगणना को लेकर विपक्ष के सुर में सुर मिला चुके हैं। तो ऐसी स्थिति में जातीय जनगणना पर जिस तरह से सुर में सुर मिलाया उन्होंने, और पिछले दिनों लेटरल एंट्री पर जो विरोध हुआ और कोटे में कोटे के आरक्षण का विरोध हुआ, तो वो सड़क पर भी उतर आए विपक्ष के साथ, मतलब उनका समर्थन किया, भले ही वो सड़क पर नहीं उतरे। तो ऐसी स्थिति में जिस तरह से लगातार chirag paswan ने विरोध किया और उसके बाद अचानक ये खेल सामने आ गया, और ऐसी स्थिति में chirag paswan एक बार फिर इसके लिए चाचा को ही दोषी करार दे रहे हैं। यानी chirag paswan के चाचा pashupati kumar paras, जि-, जिन्होंने पिछली बार भी chirag paswan को झटका दिया था, और इस पूरे प्रकरण के लिए जो तीन सांसदों के टूटने की बात हो रही है, जिसे अफवाह बता रहे हैं chirag paswan और उनकी पार्टी के सांसद, लेकिन इस पर जो आग उठ रही है, जिस तरह से सियासी बवाल मचा हुआ है, सियासी बवंडर मचा हुआ है और विपक्ष इसका पूरा फायदा भी उठा रहा है। लगे हाथ आरजेडी के नेता जो है chirag paswan को निमंत्रण भी दे रहे हैं कि आप महागठबंधन के साथ चले आइए। तो ऐसी स्थिति में इसके लिए पूरी तरह से चिराग चाचा Pashupati Kumar Paras को जिम्मेवार ठहरा रहे हैं और उन पर एक बार फिर से बड़ा हमला, तगड़ा हमला बोल दिया है chirag paswan ने। बने रहिए darsh news के साथ, तमाम खबरों से आपको अपडेट रखेंगे। फिलहाल के लिए इतना ही, धन्यवाद।